Make-in-India अभ्यान आज 21 वी सदी के भारत की आवशक्ता भी है और ये हमें दुनिया में अपने सामर्थ दिखाने का भी आवसर देता है। अगर किसी देश से रो मट्रियल भार जाएं और वो उसी से बने मैनिफेक्चर गूर को इंपोर्ट करें, ये स्थिती किसी भी देश के लिए गाटे का सौधा होगा। दूसरी तरफ भारत जैसा विशार देश सिर्फ एक माजार बनकर रह जाए, तो भारत कभी भी न प्रगति कर पाएगा, न हमारी युवापीडी को आवसर दे पाएगा। ये वैस्विक महामारी के दौर में हम देख रहे हैं कि किस तरह विश्व में सप्लाई चेन तहस नहस हुई है। और इन दिनों तो हम विशेज तोर पर देख रहे हैं कि सप्लाई चेन के विशे ने कैसे पूरी दुनिया की एकोनामी को भी हिला के रख दिया है। जैसे हम सारी नेगेटिव बातों को हमारे सामने देखते हैं, तो जरा दूसरा पहलू देखें। इस के प्रकाश में भी हमें लगेगा कि इतने बड़े संकट जब सामने होते हैं, कभी भी स्थितियां बदलती हैं, तो मेक इन इंडिया के जरूरत पहले से ज़ादा हो गई है. दूसरी तरब अगर हम देखें, क्या कोई पॉजिटिव बाते हैं, जो हमें मेक इन इंडिया के लिए प्रेरित करती हैं, आउसर को हम ढूंड पाते हैं क्या, आप देखें जिस देश के पास इतनी बड़ी मात्रा में युवा पीड़ी हो, नवजमान हो, जिस देश के लोगों की टैलेंट के विशह में दुनिया में कोई क्वेश्चन मार्क न हो, आवश्यक्ता के अनुक्सकार, स्किल, मैन पावर को डेवलप करना, डेमोक्राफिक डिवीडेन और दुनिया आज डेमोक्रिटिक वेल्यूज की तरफ बहुत आग्रव और आशाबरी लचर से देख रही है, यानि अपने आप में यह ऐसा संपूठ है, एक ऐसी चीजें हमारे पास हैं, जिसको लेकर के हम एक बड़े सपने देखशक पे हैं, उसके साथ साथ अथाफ प्राकूरतिक संपधा के हम धनी हैं, हमें इसका भरपूर इस्तेमाल मेकिन इंडिया के लिए करना ही चाहिए.